StudyIQ Bank and SSC शुरुआत से सफलता तक।
Hello friends, welcome to StudyIQ Bank and SSC. So कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूँ सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आपकी जो प्रिपरेशंस है उसको और ज़्यादा बूस्टअप करने के लिए स्टडी आईक्यू आपके साथ है। सो फ्रेंड्स, हम लोग जैसे कि आप लोग जानते हैं कि बैंकिंग के अंदर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के एग्जाम्स होते हैं। IBPS हो गया, RRB हो गया। तो हमने एक सीरीज़ चला रखी है जिसमें कि मैं बैंकिंग के कुछ क्वेश्चंस लेके आता हूँ PYQs के। आज जो मैं क्वेश्चंस लेके आया हूँ वो आपके सामने लेके आया हूँ IBPS PO के 2020 वाले जो क्वेश्चंस है ना प्री के, वो मैं आपके सामने लेके आया हूँ और आज हम लोग देखेंगे उसमें से कुछ क्वेश्चनों को। आइए देखते हैं। पहला सवाल बिना किसी देरी के यार हम लोग शुरुआत करते हैं आज के सेशन की, और आप लोग अपने फ्रेंड्स को भी ये सेशन शेयर कर दीजिए और आपके तो है ही फ़ायदा, आप अपने दोस्तों का भी फ़ायदा करवाइए। जी हाँ, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, आइए देखिए इसको कि ये क्या क्वेश्चन है, है ना। तो आज के जो क्वेश्चन है यार वो काफ़ी अच्छे लेवल के हैं, सभी लोग इसको करेंगे। तो क्या क्वेश्चंस पूछता है एग्जामिनर, देख देख लीजिए यार आप, है ना। आज आपको ऑब्वियसली दिखेगा कि लग तो रहा है हमें छोटा सा क्वेश्चन, लेकिन ये ट्रिकी क्वेश्चंस होते हैं जो कि एग्जामिनर आपसे पूछता है। और ये IBPS PO 2020 के क्वेश्चन पेपर में से निकाला गया ये क्वेश्चन, ठीक है। चलिए करते हैं, सभी लोग मिलके साथ में करेंगे। जी हाँ, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये सवाल। ये रहा, seven person A B C D E F and G consecutive in vertical row, ठीक है, sits consecutively in vertical row. Each person likes different fruit, grapes, lychee, guava, ये सारे फ्रूट्स इन्हें पसंद है। Two person sits between B and the one who like lychee. Okay, A sits immediate above the one who like lychee, ठीक है जी, ओके। हमें बस इनको वर्टिकली रो में बिठाना है। उसने बोला बी और the one who like लीची के बीच में कितने लोग हैं, दो बंदे हैं। तो मैंने क्या बनाया, एक तरफ लिखा यहाँ पे बी को, दो का गैप लेके लीची को लिखा इस जगह पे, ठीक है। और एक और साइड में क्या लिखा मैंने, आ, लीची को लिखा इस साइड में, और एक और दो का गैप लेके यहाँ पे लिखा मैंने बी को, ठीक है। इतनी बात हमने लिख ली। आगे बढ़ते हैं। उसने क्या बोला, A sits immediate above the one who like lychee. A इसके जस्ट ऊपर बैठा है, ठीक है, ए जस्ट इसके ऊपर बैठा है लीची के, ठीक है जी। चलिए, उसने कहा बी लाइक्स कीवी, बी को कीवी पसंद है तो यहाँ पे हमने डाल दिया कीवी।
बी को कीवी पसंद है तो हमने यहाँ पे डाल दिया कीवी, राइट। उसने फिर क्या बोला, उसने फिर क्या बोला, more than four person sit between G and F, who likes grapes. F को क्या पसंद है, ग्रेप्स पसंद है। जी और एफ के बीच में चार से ज़्यादा लोग हैं, चार से ज़्यादा लोग, ओके। तो सर यहाँ पे हमने डाला जी को और यहाँ पे हमने डाला एफ को, एक दो तीन चार, चार से अधिक लोग कितने, पाँच, तो यहाँ पे डाल दिया एफ को, और एक दो तीन चार पाँच छः सात, अरे ये तो सात ही हो गए यार, ये तो सात ही बंदे हो गए ओवरऑल। आगे बढ़ते हैं, F who likes grapes, F को ग्रेप्स पसंद है, F sits at the bottom most position, ठीक है जी। उसने क्या बोला, एफ को बिठाना है बॉटम मोस्ट पोजीशन पे, राइट। तो हमने क्या किया, एफ को इधर डाल दिया है और हम क्या करते हैं इधर लिख देते हैं, यहाँ पे अच्छे से यहाँ पे लिखते हैं कि जी एक दो तीन चार पाँच, है ना, ये डाल दिया हमने चार से ज़्यादा का गैप पाँच, और यहाँ पे डाल दिया एफ को। और एफ को क्या पसंद है, एफ को पसंद है ग्रेप्स, हमने लिख दिया यहाँ पे ग्रेप्स, राइट। इतनी बात सभी को समझ में आ गई। ये बन रही है हमारी एक फिगर, ये बन रही है हमारी एक फिगर, ठीक है। फिर उसने क्या बोला, इस पॉइंट को हटा दो अब, क्योंकि हमें पता तो चल ही गया कि एफ यहाँ पे है, एफ बॉटम मोस्ट पे है। A likes guava and sits below G but does not, but not immediately below. A को गुआवा पसंद है और जी के नीचे बैठता है, ए को गुआवा पसंद है और जी के नीचे बैठता है। सर यहाँ पे डाल देते जी को, देखो ये बैठा जी और जी के नीचे बैठा है ए, लेकिन वो इमीडिएटली नीचे नहीं है, यानी कि उनके बीच में कम से कम एक बंदा तो है ही है, दो भी हो सकते सर। लेट से मैं देखता हूँ यहाँ पे जी हो गया, एक का गैप लेके ए आ जाएगा यहाँ पे, ए आ गया यहाँ पे, तो एक दो तीन का गैप लेके, एक दो तीन का गैप लेके, एक सेकंड एक सेकंड, जी यहाँ पे आ गया, जी और ए के ए आ जाएगा यहाँ पे, तो ए आ गया यहाँ पे, तो एक दो तीन का गैप, एक दो तीन का। सर यहाँ पे बी को कैसे बिठाऊंगा मैं, सर ये तो पॉसिबल ही नहीं हो रहा, सर ये तो पॉसिबल ही नहीं हो पा रहा, बिठा ही नहीं पा रहे, यानी कि ये चीज़ तो गलत लिखी हुई है हमन हमने। सर ए तो यहाँ पे आ ही नहीं पाएगा, इसको तो हटा दो यहाँ से सीधा, तो फिर ये वाला पॉइंट बनेगा, ये रहा ए, ठीक है। तो यहाँ पे हो सकता है यहाँ पे आ जाए बी डैश ए और यहाँ पे आ जाए लीची, या फिर ऐसा भी हो सकता है बी डैश ए और यहाँ पे आ जाए लीची। दो पॉसिबिलिटी बनती है हमारी, अभी यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी बनती है। ओके चलिए आगे बढ़ते हैं। उसने क्या बोला है, D who likes orange sits below the one who likes banana. D को क्या पसंद है, ऑरेंज पसंद है। D who like orange sits below the one who likes banana. Banana के नीचे की साइड बैठा है डी, ठीक है, जिसको ऑरेंज पसंद है, एंड अबव सी, ओके, और ये सी से ऊपर बैठा है, और ये क्या बैठा है, सी से ऊपर की ओर बैठा है, जो ये जो डी है, ठीक है। यहाँ तक का हमारा बन गया ये वर्किंग नोट, है ना, एंड अबव सी, यहाँ तक हो गया। G does not like banana, अच्छा बनाना वाला बंदा यहाँ पे, ये बंदा जी नहीं है, ये वाला बंदा जो है वो जी नहीं है, राइट। इतनी बात समझ में आ गई, ठीक है जी। आ, अब हमें ये क्वेश्चन को बनाना और हमारे पास सिर्फ इतनी सी इंफॉर्मेशन है। कहाँ से इस क्वेश्चन को स्टार्ट करेंगे? हमारे पास दो पॉसिबिलिटी बनती है कि सर बी को यहाँ पे डाल दीजिए या फिर बी को सर यहाँ पे डाल दीजिए। सर अगर हमने बी को यहाँ पे डाला, चलिए बना के देखते हैं हल्का सा, है ना। बी को अगर हमने कहीं पे भी डाला, सर बी को अगर हमने यहाँ पे डाला तो सर यहाँ पे आ जाएगा कीवी, कीवी तो यहीं पे आ गया, और ए आ जाएगा यहाँ पे, लीची आ जाएगा यहाँ पे। देखो मैं एज अ शॉर्ट में इसलिए लिख रहा हूँ, अगर ये चीज़ सही जा रही होगी तो हम इसी को फाइनलाइज कर देंगे, अदरवाइज हमें दूसरी वाली पॉसिबिलिटी लेनी पड़ेगी। सर यहाँ पे आ जाएगा बनाना, देखो यहाँ पे तो कीवी आ चुका है, यहाँ पे आ जाएगा सर बनाना, और बनाना के बाद सर यहाँ पे आ जाएगा डी, पर ये तो लीची लिखा हुआ है, ये तो लीची लिखा हुआ है, यहाँ पे आ जाएगा डी, डी को ऑरेंज पसंद, सर यहाँ पे डी डा, डालते हैं तो डी यहाँ पे आएगा तो सी किधर जाएगा यार, दिक्कत आ रही है, डी को जगह खाली चाहिए जिससे कि ऑरेंज को बिठा पाए, यानी कि कंफर्म हमें सर एक बात तो पता चल गई कि यहाँ पे बी नहीं आना सर, यहाँ पे बी नहीं आना सर, ये बात तो हमें सम, समझ में आ गई सर, ये बात तो हमें समझ में आ गई, ठीक है सर। तो फिर कहाँ पे आना है, कौन कहाँ पे आना है, आइए देखते हैं। सर बी यहाँ पे नहीं आना तो सर बी कंफर्म है यहाँ पे आएगा, और बी को क्या पसंद है, कीवी पसंद है, ठीक है। ये कुछ चीज़ें होती है जो माइंड में ही करनी पड़ती है या फिर यहाँ पे हल्का हल्का आइडिया लेना पड़ता है। ए आ जाएगा यहाँ पे सर, लीची आ जाएगा यहाँ पे। इतनी बात सभी को समझ में आ गई? जी हाँ सर, यहाँ तक तो सर हमें समझ में आ गया। अब इस पॉइंट को उड़ा दो, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाएगा डी को ऑरेंज पसंद है सर, ये पूरी जगह खाली बचती है और ये वाली पूरी जगह खाली बचती है, तो सर डी को कहाँ पे बिठाए, ध्यान से देखना, अगर डी को यहाँ पे बिठाए तो बनाना नहीं होना चाहिए था क्योंकि बनाना के नीचे बैठा है डी, तो सर जी को तो बनाना मिलना नहीं है, तो फिर कंफर्म डी आ जाएगा यहाँ पे, डी आ जाएगा अगर यहाँ पे आपका डी आ जाएगा यहाँ पे, तो सर ये हो जाएगा बंदा सी, और सर ये वाला बंदा कौन हो जाएगा, जो भी हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे आ जाएगा इस जगह पे बनाना, इस जगह पे आ जाएगा बनाना। उम्मीद करता हूँ इतनी बात समझ में आ गई। अब यहाँ पे इस बंदे को क्या पसंद है और इस बंदे को क्या पसंद है ये हमें देखना पड़ेगा। देखो जी के नीचे तो ए बैठा ही है, ए के बारे में कुछ बोला था क्या? आ, ये रहा, A sits immediately above the one who likes lychee, लीची के ऊपर बैठा है, ठीक है जी, ओके। अब देखो ये ये लिखा हुआ ए लाइक्स गुआवा, यार ए को गुआवा पसंद है सर, ए को गुआवा पसंद है, ये यहाँ पे आ जाएगा गुआवा। उम्मीद करता हूँ ये बातें समझ में आ गई। ए को गुआवा पसंद है and sits below G, G के नीचे बैठा है।
समझ सक आ गया समझ सभी को, है ना? जी हाँ, ये बन जाएगा आपका क्वेश्चन। अब यहाँ पे क्या आएगा और यहाँ पे क्या आएगा, ये चीज़ आपको यहाँ से पता चल जाएगी। A B C D E F G, A B C D E F G, यहाँ पे आ जाएगा ई सर। और यहाँ पे क्या फ्रूट आना है, grapes, lychee, guava, orange. Grapes, lychee, guava, orange. Sir अभी तक तो सारे आ गए। Banana, kiwi, apple. Sir banana, kiwi, apple. Sir apple बच गया है, एप्पल को यहाँ पे डाल देंगे। ये बन गया अपना क्वेश्चन। और यहाँ पे मिलते हैं आपको पांच नंबर। जी हाँ, यहाँ पे मिलते हैं आपको पूरे पांच नंबर। चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। Who among the following statement is true regarding E? E के लिए क्या चीज सही है? ई को बनाना पसंद है, two person sit between E and A. E को बनाना पसंद है और two person sit between E and A. E को बनाना पसंद है, ई और ए के बीच में दो बंदे। सर बस इतने से ही समझ में आ गया सर, सर इतने से समझ में आ गया। ये सर ये वाली सही जा रही है, ये भी सही जा रही है, यानी कि ओवरऑल ही सही चली गई, ओवरऑल ही सही चली गई। पता पूरा चेक भी नहीं करना पड़ता फिर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Four of the following five are alike belongs to a group certain way, find the one which does not belong. अब क्या चीज बिलोंग नहीं करती है ये चीज आपको देखना है। G kiwi E orange, G kiwi E orange, sir G kiwi E orange, G kiwi E orange. Okay, एक का गैप छोड़ के सर, जी यहाँ पे, कीवी यहाँ पे सर, एक का गैप छोड़ के, ई यहाँ पे, ऑरेंज यहाँ पे सर, एक का गैप छोड़ के, ठीक है जी। इतनी बात समझ में आ गई। D grapes B guava, sir D grapes, sir D grapes, sir grapes को नहीं बिठा पा रहे सर, यही अपना आंसर हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे तो दो का गैप आ गया सर, यही हो जाएगा अपना आंसर डी ग्रेप्स। जी हाँ ठीक है। कैसे देखना होता है हमें समझ में आ गया। Who among the following person likes apple? Apple किसे पसंद है यार, एप्पल किसे पसंद है सर? एप्पल पसंद है जी को, जी अपना आंसर हो जाएगा जी। Okay, how many person sit between A and the one who likes apple? Apple और ए के बीच में कितने लोग बैठे हैं? एप्पल ये रहा, ए कहाँ पे ये रहा सर, एक दो तीन लोग बैठे हैं सर, अपना आंसर क्या हो जाएगा? तीन हो जाएगा। टिक करेंगे, आगे बढ़ जाएंगे। जी हाँ, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, what is the position of D? D की पोजीशन क्या है? सेकंड फ्रॉम द टॉप. देखो इसके अंदर पता है जब भी इस टाइप का ऑप्शन मिल जाए ना, समझ जाना यही अपना आंसर होने वाला है, चांसेस होती है। तो इस, इसी को हम लोग देख लेते हैं। सी और, अरे यार यहाँ पे कुछ गड़बड़ी है सर, ये तो डी पॉइंट पे लिखा है, यानी कि ये होना चाहिए था या तो नीचे देखते हैं यार इसका क्या आंसर है, है ना। Fourth from the top most, क्या बताना है? पोजीशन ऑफ डी, डी की पोजीशन बतानी है। एक दो तीन चार, फोर्थ नंबर पे बैठा है, जी हाँ, तो ये तो बिल्कुल सही है, ये वाला तो बिल्कुल सही है। और कौन सा हो सकता है? Second from the bottom most, second from the bottom most नहीं है सर ये वाली बात, ये वाला third from the bottom most, जी हाँ सर, डी जो बैठा है वो थर्ड नंबर पे बैठा है, वन नहीं सर यहाँ पे भी चौथे नंबर पे बैठा है सर। ओके डी बैठा है चौथे नंबर पे, second from the top, second from the, तो इसमें तो यार ये वाला बन ही नहीं रहा, ये वाला बन रहा है बस, है ना, यही बन रहा है फिर, या फिर ये वाला भी बन जाएगा third from the bottom most. Sir ये नहीं, नहीं बन पा रहा ना यार, जो डी बैठा है वो थर्ड नंबर, एक थर्ड नंबर पे बैठा है, ऊपर से कौन से नंबर पे बैठा है, फोर्थ नंबर पे बैठा है, है ना। डी जो है वो ऊपर से टॉप मोस्ट से बैठा, और सर नीचे से भी तो फोर्थ नंबर पे बैठा ना यार, बात खत्म हो गई, नीचे से भी फोर्थ नंबर पे बैठा, ये तो बनेगा नहीं यार इस बार, ये वाला आंसर हो जाएगा, ठीक है। जनरली ये वाला बन जाता है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा डाउट हमें वैसे ही आ गया था कि डी वाला पॉइंट कैसे आ गया, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं यार, ये अगला सवाल आपके सामने आ चुका है, इसको देखेंगे सभी लोग और करेंगे इसको, है ना। देखिए ये जो इस बार के जो क्वेश्चंस है ना, ये कुछ ऐसी शिफ्ट में आए थे जो कि Reasoning का पेपर हार्ड बताया गया था इसको, ठीक है। तो ये वो वाले क्वेश्चंस मैं लेके आया हूँ जो कि शिफ्ट हार्ड थी, है ना, जिसको बोलते हैं ना कुछ कभी कभार की Reasoning हार्ड आ जाती है, मॉडरेट आ जाती है, तो ये वही वाला शिफ्ट उठाई है मैंने। चलिए करते सभी लोग मिलके करते हैं इस क्वेश्चन को, है ना। ट्वेल्व क्या बोलता है उसने, twelve student stand in two rows with six student standing in each row, student in row one are facing north direction and student in row two are facing south direction. ठीक है जी सर, हम दो फिगर्स बनाते हैं, पहली फिगर ये रही, दूसरी फिगर ये रही। यहाँ पे बोला एक दो तीन चार पाँच छः, इधर एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पे बोलते हैं रो टू, यहाँ पे बोलते हैं रो वन। सर हमने रो टू इसको क्यों माना, क्योंकि रो टू वाले किधर देख रहे हैं, साउथ की ओर देख रहे हैं, और मैं हमेशा क्या ऐसे बनाता हूँ, ये वाले लोग हो गए साउथ की ओर और ये वाले लोग हो गए नॉर्थ की ओर, तो उस हिसाब से ये वाले बंदे हो जाएंगे साउथ की ओर और ये वाले बंदे हो जाएंगे नॉर्थ की ओर। ठीक है जी, ऐसे करके हमारी दो फिगर्स लेके हम लोग चल दिए आगे। फिर उसने क्या बोला है हमसे, फिर उसने हमसे क्या बोला है कि ठीक है, फिर उसने हमसे क्या बोला, ईच स्टूडेंट, हाँ यहां से P who stands in row two stand second to the right of T. T के सेकंड राइट पे कौन बैठा है सर, टी के सेकंड राइट पे कौन बैठा है, अभी देखते हैं टी के सेकंड राइट पे कौन बैठा है। सर टी के सेकंड राइट पे कौन बैठा है, पी बैठा है। यहाँ पे हो गया टी, और टी देख रहे हैं नीचे की ओर, क्योंकि उसके सेकंड राइट में कौन बैठा है, पी बैठा है। और पी कौन सी रो पे बैठा है, रो टू में बैठा है पी। पी कहाँ पे बैठा है, रो टू में बैठा है, यानी कि पी ऊपर की साइड आएगा, लेकिन हमें एग्जैक्टली नहीं पता है कि कहाँ पे बैठेगा पी, इधर इधर इधर, हमारे पास अभी बहुत सारी पॉसिबिलिटी बन जाएगी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, है ना। एल फेसेस के, एल किसको फेस कर रहा है, के को फेस कर रहा है, ये अगली possibility. Two student stand between K and A, A who is at the one of the extreme end. भाई ए किसी कोने पे बैठा है, ए एंड पे बैठा है, और एक दो कितने लोग बैठे, two student between A and K, ये बात उसने बोली। और ए के अपोजिट और के के अपोजिट क्या है, एल है। बात समझ में आ गई ये बात, ठीक है जी।
फिर आगे बढ़ते हैं। फिर उसने क्या बोला है, G faces the immediate neighbour of V, G faces the immediate neighbour of V। Sir V का कोई एक पड़ोसी है, या तो ये या फिर ये, इसको कौन फेस कर रहा है सर, इसको कौन फेस कर रहा है, इसको सर जी फेस कर रहा है। ये बनाया हमने एक और वर्किंग वर्किंग नोट, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं। फिर उसने क्या बोला, only one person stand between V and L, V और एल के बीच में ओनली वन परसेंट है, ठीक है सर। यहाँ पे बैठा वी, यहाँ पे बैठा एल, तो सर वी और एल के बीच में कितने लोग बैठे हैं, ओनली वन पर्सन, ठीक है जी। ये हो गया वर्किंग नोट अपना। फिर उसने क्या बोला, three per student stand between F and W, F faces immediate neighbour of P। Sir P के इमीडिएट नेबर को एफ फेस कर रहा है, या तो इधर वाले को, या तो पी के इमीडिएट नेबर को एफ फेस, या तो इधर बैठा है एफ, या फिर पी के इस वाले नेबर को एफ फेस कर रहा है। बात समझ में आई कि उसने यहाँ पे बोला था, देखो F faces immediate neighbour of P। अभी ये पॉइंट बचता है ना अभी कि three student stand between F and W, F और डब्ल्यू के बीच में कितने लोग बैठे हैं, तीन लोग बैठे, तो या तो एफ इधर आ जाएगा तो एफ और डब्ल्यू के बीच में कितने लोग बैठ जाएंगे, तीन लोग बैठ जाएंगे, ठीक है। हम इसको देख लेंगे, या फिर यहीं से क्वेश्चन उठाए है भाई, यहां से क्वेश्चन उठाए। आ, यह देखो ये ये बैठा है K is second to the left of W, W के सेकंड लेफ्ट में के बैठा है, डब्ल्यू के सेकंड लेफ्ट में के बैठा है, K is second to the left of W, ठीक है। इतनी बातें समझ में आ गई। W does not face V, sir W को कौन फेस नहीं कर रहा है, डब्ल्यू को सर वी फेस नहीं कर रहा है। इतनी बातें समझ में आ रही है यार हमें। अब काफ़ी चीज़ें कनेक्टेड होती हुई जा रही हैं यहाँ पे, तो हम लोग क्या यहाँ से क्वेश्चन को उठा सकते हैं? चलिए यहाँ से उठाने की कोशिश करते हैं यार थोड़ा सा, है ना। चलिए हम सबसे पहले टी को बिठाने की कोशिश करते हैं सर, या फिर एफ को बिठाते हैं। सर एफ अगर यहाँ पे आया तो सर एफ अगर सपोज करो यहाँ पे आया तो तीन तीन का गैप लेके डब्लू आ जाएगा यहाँ पे, राइट, डब्लू आ जाएगा यहाँ पे, है ना, डब्लू आ जाएगा यहाँ पे, और डब्लू के सेकंड लेफ्ट में के बैठा है सर, यहाँ पे आ जाएगा के, और के और ए के बीच में दो का गैप लेके ए आ जाएगा यहाँ पे। सर यहाँ तक तो ये बिल्कुल सही जा रही है सर, अभी तक तो बिल्कुल सही जा रही है। दूसरी पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है, क्या और भी कोई पॉसिबिलिटी हो सकती है सर? एफ को अगर हमने यहाँ पे बिठाया, देखो एफ का एक पड़ोसी है, एफ जिसको भी देख रहा है ना उसके बगल में पी बैठा है, या फिर पी के पड़ोसी को एफ देख रहा है। सर और भी कोई पॉसिबिलिटी हो सकती है सर? अगर एफ यहाँ पे डाल दिया गया तो सर एफ यहाँ पे डाल दिया गया, तीन का गैप लेके, एक दो तीन का गैप लेके डब्ल्यू यहाँ पे आ जाएगा।
है ना, डब्ल्यू यहाँ पे आ जाएगा। डब्ल्यू के सेकंड लेफ्ट में कौन है, के है, और के और ए के बीच में दो का गैप है, दो का गैप लेके ए आ जाएगा यहाँ पे, राइट। एफ को कौन, एफ का पड़ोसी कौन है सर, एफ का पड़ोसी बन जाएगा, मतलब एफ जिसको भी देख रहा है उसका इमीडिएट नेबर हो जाएगा पी। सर या तो पी आएगा इस जगह पे या फिर पी आएगा इस जगह पे। देखो दो पॉसिबिलिटी फिर बन गई, दो पॉसिबिलिटी फिर बन गई। देखो और टी के राइट साइड में, टी के राइट साइड में बैठा है पी, सेकंड राइट में। सर टी के राइट साइड में या तो टी आएगा इस जगह पे या फिर टी आएगा इस जगह पे, दो पॉसिबिलिटी बन रही है, समझ गए। ओके ओके, देखो ये वाला पॉइंट हो गया है, है ना। डब्ल्यू के अपोजिट वी नहीं बैठा सर, इस जगह पे वी नहीं आने वाला सर, इस जगह पे वी नहीं आने वाला। ये पॉइंट उड़ा देते हैं, अब ये पॉइंट उड़ा देते हैं, ये पॉइंट हटा देते हैं। वी का जो पड़ोसी है वो जी, उसको वी का पड़ोसी को जी फेस कर रहा है सर, इस पॉइंट को उड़ा देते हैं। सर एल और वी, सर के अपने पास बैठा है, के बैठा है, के के अपोजिट एल बैठा है सर, एल को यहाँ पे डालते हैं, एल और वी के बीच में एक का गैप है सर, वी इधर भी आ सकता, अच्छा वी इधर तो आ ही नहीं सकता तो वी आ जाएगा इधर। के के अपोजिट कौन बैठा है, एल बैठा है, और सर वी इधर तो आ नहीं सकता तो वी आ जाएगा इधर, वी आ जाएगा इधर। समझ सकते हैं आप ये वाली बात, ठीक है। इस पॉइंट को भी हटा दीजिए। अब वी का जो पड़ोसी है उसको जी फेस कर रहा है, वी के पड़ोसी को जी फेस कर रहा है सर, जी आ जाएगा यहाँ पे। वी के पड़ोसी को जी फेस कर रहा है सर, यहाँ पे आ जाएगा जी, ठीक है। इस पॉइंट को भी आप हटा दीजिए। अब आगे बढ़ते हैं यार, उसने क्या बोला है, आर स्टैंड्स, हाँ जी, फिर उसने क्या बोला है, R stands to the immediate right of S. Sir S के इमीडिएट राइट में आर बैठा है। यार अपने को दो जगह खाली चाहिए, अपने को दो जगह खाली चाहिए जिससे कि हम एस और आर को बिठा पाए। सर एस के इमीडिएट राइट में आर बैठा है, सर एस के इमीडिएट राइट में आर बैठा है। अब देखो एस नीचे देख रहा है तो उसके इमीडिएट राइट में आर बैठा है, ठीक है जी, ये पॉइंट हो गया। फिर बढ़ते हैं, उसने क्या बोला, R and S do not face A, R and S do not face A. R और एस किसको फेस नहीं करते, ए को फेस नहीं करते सर, आर और एस ए को फेस नहीं करते सर, ए को फेस कर रहा है एस तो यहाँ पे, ये होगी पॉसिबिलिटी गलत। ये वाली सही जा रही है, ये वाली सही जा रही है। Q stands in the same row as K, sir K वाली सेम रो पे बैठेगा क्यू, तो यहाँ पे डाल दिया क्यू। अब देखो पी, पी अकेला रह गया है और सर एक टी भी तो रह गया है, तो सर यहाँ पे डल जाएगा टी और यहाँ पे डल जाएगा पी, और सर ये हो जाएगा अपना क्वेश्चन सॉल्व, और सर ये हो जाएगा अपना क्वेश्चन सॉल्व। ये बन गया है हमारा आज ये वाला सवाल।
ठीक है जी। और मिलते हैं आपको पांच नंबर, मिलते हैं आपको कितने, पांच नंबर मिलते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये कैसा क्वेश्चन था ये आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना किस टाइप का क्वेश्चन था, और ये प्रीवियस ईयर में आया हुआ क्वेश्चन था। आपको कितना टाइम लगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में, देख लेना, देख लेना आप इसको, है ना। How many students stand between P and S? P और एस के बीच में कितने स्टूडेंट्स बैठे हैं सर? पी यहाँ पे, एस यहाँ पे, एक दो तीन चार, सर चार स्टूडेंट्स बैठे हैं। टिक करेंगे चार पे, more than three. If P is related to F, P related to F, G related to V, P related to F, G related to V. देखो पी एफ से, जी वी से, okay sir. Then in the same way L is related to, L किससे रिलेट करता है sir? L is related to, L यहाँ पे तो सर क्यू से रिलेट करता है, पी किससे रिलेट था? एफ से, जी था वी से, तो एल किससे हो जाएगा? क्यू से हो जाएगा सर। यहाँ पे अपना आंसर हो जाएगा क्यू, टिक करेंगे आगे बढ़ जाएंगे। Who among the following faces the one who stands second to the right of S? Who among the following, क्या बोलता है वो? Who among the following faces the one who stands second to the right of S? जो बंदा S के सेकंड राइट में बैठा ना उसको कौन फेस कर रहा है, ये बात वो पूछ रहा है, है ना। Who among the following faces the one who stands second to the right of S? तो सर S के सेकंड राइट में कौन बैठा है, सबसे पहले आप यही देख के आ जाओ। S के सेकंड राइट में L बैठा है और L के अपोजिट कौन बैठा है? K बैठा है। L के अपोजिट बैठा है K। तो यहाँ पे ऑप्शन में है K, सर नहीं है। The one who sits third right of F, the one who sits third right of F, F के थर्ड राइट नहीं sir. The one who sits immediate left of W, W के इमीडिएट लेफ्ट के नहीं sir. The one who sits immediate right of G, G के इमीडिएट राइट वाला के, यस सर, ये वाला अपना आंसर हो जाएगा। ठीक है जी, समझ में आ गया। Four of the following five are alike in a certain way and hence formed a group, which of the following does not belong to the group? क्या चीज बिलोंग नहीं करती है इस ग्रुप से? S Q L G A V T G, अब ये देखना पड़ेगा। S Q L G, S Q L G, यहां तक तो सही जा रहा है। A V T G, A V T G, sir ये टी जी कैसे आ गया? ये तो बिल्कुल सामने वाला बन गया सर, यही अपना आंसर हो जाना चाहिए फिर तो। के आर, के आर कैसा है सर? के आर भी ऐसा है, तो सर अपना आंसर क्या बन जाएगा? टी जी बन जाएगा। टिक करेंगे आगे बढ़ जाएंगे। समझ में आया? क्योंकि टी और जी एक दूसरे के अपोजिट बैठे थे और हमें क्या चाहिए था, हमें कैसा चाहिए था? डायगनली थोड़ा सा, है ना। चलिए, which of the following is not true regarding Q? Q के लिए ये क्या चीज सही नहीं है? Q faces R, Q stand second to the right of G.
जी के सेकंड राइट में क्यू बैठा है, सर ये तो बिल्कुल सही है। और क्यू फेसेस आर, सर ये भी सही है। क्यू फेसेस आर, सर ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। Q faces immediate neighbour of T, Q faces immediate neighbour of T, T के इमीडिएट नेबर को क्यू फेस, सर ये गलत है। टी के इमीडिएट नेबर को क्यू फेस करता, सर ये चीज गलत हो गई। तो हमारा, हमें क्या बताना, which is not true, sir ये वाला बन जाएगा अपना आंसर, समझ गए? तो ये बनता है अपना आंसर जी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ओके ओके, देखो ये हमारे एक कोर्स है अचीवर्स बैच, जिसमें आपको बैंकिंग और बैंक एंड SSC का दोनों चीज़ों के बारे में पढ़ाया जाएगा। जो कि ये आपका जो बैच है हमारा, ये स्टार्ट होने वाला है। देखो Batch Starting on तीस अप्रैल या तीस अप्रैल, आगे तीस अप्रैल वहाँ से स्टार्ट हो जाएगा। और आपके पास देखो समय कितना है, थोड़ा सा ही समय है। आप इस बैच को अगर आपने अभी तक एनरोल नहीं किया है तो आप इसको एनरोल कर सकते हो। ये जो आपकी जो क्लासेस हुआ करेगी वो चार बजे से स्टार्ट हुआ करेगी दोपहर में, और उसके बाद साढ़े सात तक चले करेगी, ठीक है। तो जिस भी स्टूडेंट्स का इस साल बैंकिंग को निकालने का थोड़ा सा अंदर से एक होती है ना कि सर हमें इस बार बैंकिंग का पेपर निकालना ही है, सर इस बार हमें SSC में आगे बढ़ना ही है, तो उनके लिए ही है ये पैक, ठीक है। तो आपको भारतवर्ष के ये देख सकते हो आप, एक्सपर्ट्स आपको पढ़ाएंगे और काफ़ी अच्छे से आपको टू दी पॉइंट चीज़ें बताते हुए फ्रॉम ज़ीरो टू हीरो आपको बनाएंगे, ठीक है। तो उस हिसाब से आपका एग्ज़ाम आराम से निकल जाएगा। जी हाँ, तो इसको आप, इस पैक को आप चेकआउट कर लीजिएगा स्टडी आईक्यू की साइट पे। और हाँ, एक कूपन कोड डालना मत भूलना, जो है सागर लाइव, जो है सागर लाइव। इससे आपको मिलेगा मैक्सिमम डिस्काउंट, यानी कि जो फ्लैट ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा आपको। जो डिस्काउंट दे रहे हैं वो तो अच्छी बात है, उसके एक्स्ट्रा ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट आपको और मिल जाएगा। जी हाँ, वर्क इज वर्शिप, सर ये सारी बातें हमसे पूछ रहा है, तो यार इसके लिए ना आप क्या करो, इस क्वेश्चन का सबसे पहले है ना मैं आपको वे बता रहा हूँ, इस क्वेश्चन को आपको कैसे करना है, इस क्वेश्चन को आपको कैसे करना है। आ, सर क्वेश्चन देख लिया करो कितने पूछ रहा है वो आपसे। वो आपसे पूछ रहा है sir R T, A B, worship, time passes, ये सारी चीजें पूछ रहा है। कोई बड़ा सा तो नहीं पूछ रहा? नहीं सर बड़ा सा कुछ नहीं पूछ रहा, सब सिंपल सिंपल से पूछ रहा है। तो ठीक है फिर यार एक एक करके उठाते हैं। सबसे पहले वर्शिप को पकड़ लेते हैं। ये वर्शिप कहाँ पे है सर? आ, ये बैठा वर्शिप, यहाँ पे देखो किधर बैठा वर्शिप, ये बैठा सर वर्शिप यहाँ पे भी बैठा है। तो सर इन दोनों का, इस वाली लाइन को देखो और इस वाली लाइन को देखो, सिर्फ वर्शिप ही कॉमन है ना, तो यहाँ पे कोड भी कॉमन ही होएगा। क्या हो जाएगा? पी क्यू। लीजिए सर पी क्यू बन गया इस वाले का आंसर, टिक करेंगे आगे बढ़ जाएंगे।
इस वाले को देख लो, टाइम पासेस, या फिर पहले इसको देख लो आर टी, पहले आर टी को देख लेते हैं, जो चीज़ ईजी होती है ना पहले उसको देख लिया करो। आर टी किसका कोड हो सकता है sir? R T, sir R R T तो अकेले बैठा है यहाँ पे सर, ये तो बिल्कुल अकेले ही बैठा है सर। यहाँ पे जे के मिल गया हमें, जे के किसका हो सकता है? वर्क का हो सकता है, जे के, जे के हो जाएगा वर्क का, और तो इसका कोड हो जाएगा आर टी, इसका कोड हो जाएगा आर टी। लीजिए सर इस पे मार दीजिए टिक और अपना हो जाएगा आंसर इज ए बी। हमसे पूछा गया ए बी किसका कोड है सर। ए बी के लिए हमें क्या करना है, ए बी के लिए हमें क्या करना है सर? ए बी कहाँ पे बैठा है सबसे पहले सर? ए बी बैठा है यहाँ पे सर, एम एन और ई ई एफ। सर ए बी के लिए तो कोई कॉमन है ही नहीं, एम एन यहाँ पे आ गया, ई एफ भी सर यहाँ पे कहीं नहीं है, तो सर यहाँ पे हमें कुछ ढूंढना पड़ेगा, क्या हो सकता है अपना आंसर? ठीक है, A B M N, M N किसका हो सकता है सर? एम एन हो सकता है हार्ड का, एम एन तो हार्ड का हो जाएगा, यानी कि टाइम पासेस इसके बारे में हम बता नहीं पा रहे। टाइम पासेस क्या हो जाएगा? A B E F, A B E F. यार हमसे ये भी तो पूछा ही था, ये भी तो शायद हमसे पूछा था, देखो ये रहा time passes A B E F, right, हमने निकाल दिया टाइम पासेस का ए बी ई एफ। अब ए बी का कैसे बताएंगे सर? ए बी का हम नहीं बता सकते, या तो टाइम है या पासेस है सर, हम एग्जैक्ट श्योर होके नहीं बता सकते, तो अपना आंसर हो जाएगा can not be determined, right. अगला सवाल है क्या चीज़ सही है, क्या चीज़ करेक्ट है इसमें से? तो यार वर्शिप का एम एन तो नहीं था, अभी हमने देखा था सर हार्ड का एम एन बताया था हमने। देखो एम एन एम एन दो बार एम एन आ गया, इसी को सबसे पहले आप देख लो, हार्ड का एम एन बताया था यार हमने अभी अभी जस्ट चेक जब हम कर रहे थे, ये देखो ये बैठा हार्ड और ये बैठा हार्ड सर, ये देखो इसमें हार्ड ये एम एन कॉमन है सर, इस वाले में भी एम एन कॉमन, हार्ड हो जाएगा, यानी कि आंसर अपना, तो अपने को करेक्ट वाला बताना था, तो ये बन जाएगा हमारा करेक्ट वाला आंसर। उम्मीद करता हूँ आपको सारी चीज़ें बिल्कुल अभी तक समझ में आ गई है, ठीक है। तो ये थी आज का सेशन, कैसा था आपके सामने मैंने पंद्रह क्वेश्चंस रखे और सारे पंद्रह क्वेश्चन देख लीजिए कि बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है भाई, पी वाई क्यू से I B P S P O दो हज़ार बीस के क्वेश्चन से। तो कैसा था आज का लेवल आप ये लोग मेरे को कमेंट्स में बताना। और अगर आपने ये ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, इसको आप ज्वाइन कर लेना, जिसमें आपको कुछ मैं क्वेश्चंस डालता रहता हूँ और भी जो इंफॉर्मेटिव चीज़ें होती है वो मैं डालता रहता हूँ इसमें, ठीक है, कभी कभार, नॉट डेली, कभी कभार, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे आ, ये चीज़ को मैं फिर से रिमाइंड करा देता हूँ यार, आपका ये जो पैक है वो तीस अप्रैल से, जो हमारा बैच है वो तीस अप्रैल से स्टार्ट होने वाला है। तो जितने भी स्टूडेंट्स ने अभी तक इस पैक को एनरोल नहीं किया है तो वो चेकआउट कर सकते हैं स्टडी आईक्यू की साइट पे जाके। बस ध्यान रखना आपको एक कूपन कोड डालना सागर लाइव, जिससे कि आपको मिलेगा मैक्सिमम डिस्काउंट। इस कोर्स के थ्रू आपको एक्सपर्ट फैकल्टीज पढ़ाएंगे, अपने एक्सपीरियंस को साझा करेंगे आपके साथ, और आप बढ़ जाओगे आगे की ओर। जो भी चीज़ आपकी रा, रास्ते की रुकावट बन रही है वो साइड होती चली जाएगी, क्योंकि आपको एक्सपर्ट्स की गाइडेंस मिलेगी। यार एक्सपर्ट्स की गाइडेंस लेना बहुत ज़रूरी होता है, जिससे कि आपके आ, आपकी जो भी जर्नी है वो थोड़ी ईजी हो जाए। ठीक है, तो अभी के लिए बस मैं इतनी बात कहना चाहूँगा और आगे मिलते आपको इसी आ, मैं डेली आता हूँ यहाँ पे दो बजे है ना हमारी क्लास होती है, तो आप लोग सभी देखे करिए इस क्लास को और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए इस क्लास को, आ, क्योंकि यहाँ पे आपको मिलेंगे एक्स, आ, जितने भी एक्स्ट्रा क्वेश्चंस होते हैं ना जो आपकी एग्ज़ाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस है, जो एग्ज़ाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, वो सब आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ठीक है, तो धीरे धीरे करके लेवल को हम लोग इम्प्रूव करते जा रहे हैं, इंक्रीज़ करते जा रहे हैं और अभी एक समय ऐसा आएगा जब मैं मेंस के क्वेश्चन आपके सामने साझा करूंगा। तो जब तक के लिए आ, बस स्टे ट्यून रहिए और देखते रहिए study I Q bank and SSC. जय हिंद दोस्तों।
Study IQ bank and SSC, शुरुआत से सफलता तक।